हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे अंडे से एकदम नया नाश्ता, जिसे आप 10 मिनट में बनाकर झटपट तैयार कर सकते हैं। और इस नाश्ते को आप सुबह या शाम के नाश्ते में बनाकर तैयार सर्व कर सकते हैं। और ये recipe आपके घर में सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। और आपने अगर इस recipe को एक बार बना लिया तो सब आपके तारीफ़ करते ही नहीं थकेंगे। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाया जाता है। तो इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पे चार कच्चे अंडे लिए हुए हैं और इसी के साथ मैंने यहाँ पे एक कच्चा आलू जिसे मैंने छील कर इसे अच्छे से धो लिया है। अब हम इसे राउंड शेप में कट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसे काट लिया है। इस तरीके से हमें राउंड शेप में ही काटना और पतले पतले काटना है। तो चलिए अब हम इसे धो लेते हैं और इसे पानी से अलग कर लेंगे। अब हमें अंडे को किसी बड़े मिक्सिंग बाउल में या फिर किसी भी बड़े बर्तन में तोड़ लेना है। तो देखिए हम अंडे को तोड़ लेंगे। तो देखिए मैंने सारे अंडे को तोड़ लिया है। और हाँ फ्रेंड्स, आपको ये recipe बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है, एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए अब हम इसी के साथ इसमें डालेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज, एक बारीक कटा हुआ टमाटर। आप इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक। देखिए अब हम इसमें डालेंगे अदरक। तो देखिए मैंने यहाँ पे आधा इंच अदरक का टुकड़ा लिया है जिसे मैंने छील लिया है। अब हम इसे बारीक कद्दूकस से कद्दूकस कर लेंगे। अगर आपके पास अदरक का पेस्ट है तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अगर आप ऑमलेट बना रहे हैं तो जितना ज़्यादा आप अंडे को फेंटेंगे उतना ही ज़्यादा फूला फूला बनेगा। और देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से फेंट लिया है। तो अब चलिए अब हम गैस की तरफ चलते हैं। तो मैंने गैस के ऊपर पैन गरम होने के लिए रख दिया है और इसमें मैंने दो बड़े चम्मच तेल डाल दिए हैं। अब हम इसके ऊपर जो अंडे का घोल बना कर रखा है हमने, वो हम पूरे में अच्छे तरीके से फैला लेंगे। अगर आप चाहें तो इसे तवे के ऊपर भी बना सकते हैं। तो देखिए हम इसे पूरे में अच्छी तरीके से फैला लेंगे और गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। गैस का फ्लेम हमें हाई नहीं रखना, वरना जो ये ऑमलेट है नीचे से जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। अब देखिए जो हमने आलू के जो स्लाइस कट करके रखे हुए थे उन्हें हम इस तरीके से चारों तरफ लगा लेंगे। अगर आप इस तरीके से आलू नहीं लगाना चाहते तो आप इसमें ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। तो देखिए मैंने आलूओं को इस तरीके से चारों तरफ से लगा दिया। आप देख सकते हैं देखने में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इसे और भी अट्रैक्टिव बनाने के लिए इसके ऊपर से बारीक कटी हुई हरी मिर्च, देखिए मैंने जिसका बीज अलग कर दिया है इसलिए ये ज़्यादा तीखी नहीं होगी। और अगर आप बच्चों के लिए बना हरी मिर्च की जगह पे आप धनिया की पत्तियों से डेकोरेट कर सकते हैं। तो अब हम इसे ढककर पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे। तो पाँच मिनट बाद चलिए देखते हैं।
ये देखिए, नीचे से जो हमारा ऑमलेट है वो अच्छी तरीके से सिक चुका है। ये देखिए, और वैसे भी जब हम ऑमलेट बनाते हैं वो बहुत जल्दी पक जाता है। तो अब हम इसे पलट लेंगे। तो हमें इसे सावधानी से पलटना है क्योंकि ऑमलेट हमारा बहुत ही ज़्यादा थिक है, इसलिए कहीं टूट सकता है। तो इसलिए देखिए हम इसे सावधानी से पलटेंगे। देखिए हमने इसे पलट लिया है और इस तरीके से अच्छे से हल्का हल्का प्रेस कर देंगे इसको ऊपर से और फिर ढककर इसी तरीके से हम पाँच मिनट फिर पकाएंगे। तो देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, ऑमलेट हमारा नीचे से भी अच्छी तरीके से सिक चुका है। तो मैं इसको आपको निकाल के दिखाऊंगी। तो हम ऊपर से रखेंगे एक प्लेट और इसे इस तरीके से पलट देंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि देखने में ही कितना यम्मी लग रहा है। और हाँ फ्रेंड्स, इस recipe को आप सुबह या शाम के नाश्ते में बनाकर सर्व कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे रोटी के साथ भी खा सकते हैं या फिर ब्रेड में लगा के खा सकते हैं। और इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको ये recipe गारंटी से कहती हूँ बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और ये झटपट बनकर तैयार हो जाती है और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा ही पसंद आने वाली है। तो देखिए अब हम इसे, आप किसी भी शेप में इसे काट सकते हैं। तो मैं इसे पिज़्ज़ा शेप में कट कर रही हूँ। ये देखिए, अगर आपको मेरी ये recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं एक और नई recipe के साथ।